हेलो दोस्तों, level up your life channel में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं दुनिया की best seller book Rich Dad Poor Dad की, जो रॉबर्ट कियोसाकी द्वारा लिखी गई है। इस किताब में पैसों का मैनेजमेंट करना बहुत ही अच्छे ढंग से सिखाया गया है। आप इस ऑडियो समरी को सुनकर समझ पाएंगे कि पैसा कैसे कमाया जाए और कहाँ खर्च किया जाए। Rich Dad Poor Dad book को सेवन चैप्टर में एक्सप्लेन किया गया है। चैप्टर नंबर वन, अमीर लोग पैसों के लिए काम नहीं करते। चैप्टर टू, लोगों को पैसे की शिक्षा देना क्यों ज़रूरी है। लायबिलिटीज़ और एसेट के बीच के फ़र्क को समझें और सिर्फ एसेट ही खरीदें। लायबिलिटीज़ और एसेट किसे कहते हैं। चैप्टर थ्री, अपने काम से काम रखो, आपको किस तरह के एसेट खरीदने चाहिए। चैप्टर फोर, टैक्स का इतिहास और कॉरपोरेशन की शक्ति। चैप्टर फाइव, अमीर लोग पैसे का आविष्कार करते हैं, इनमें से कौन सा काम आपको ज़्यादा मुश्किल लगता है। चैप्टर सिक्स, सीखने के लिए काम करें, पैसों के लिए नहीं। चैप्टर सेवन, बाधाओं को पार करना। अमीर लोग अपने बच्चों को ऐसा क्या सिखाते हैं जो गरीब और मध्यम वर्ग के माता पिता नहीं सिखाते। पैसा किस तरह से कमाया जाए और किस तरह से खर्च किया जाए, ये हमें किसी भी स्कूल या कॉलेज में नहीं पढ़ाया जाता है। शायद यही वजह है जिसके कारण अमीर लोग भी और ज़्यादा अमीर हो जाते हैं और गरीब लोग और ज़्यादा गरीब हो जाते हैं। मिडिल क्लास फैमिली की ज़िंदगी तो लोन की किस्त चुकाने में ही निकल जाती है। यह कहना गलत नहीं है कि पैसा शक्ति का एक रूप है, लेकिन फाइनेंशियल एजुकेशन इससे भी ज़्यादा शक्तिशाली है। पैसा तो आता जाता रहता है, लेकिन अगर आप जानते हैं कि पैसा कैसे काम करता है तो आप इस पर काबू पा सकते हैं और दौलत बनाना शुरू कर सकते हैं। हम में से ज़्यादातर लोग पैसों के बारे में अपने माता पिता से ही सीखते हैं, लेकिन एक गरीब माता पिता अपने बच्चों को पैसों के बारे में क्या सिखा सकते हैं। वो सिर्फ इतना ही कह सकते हैं कि स्कूल जाओ और मेहनत से पढ़ो। हो सकता है वो बच्चे अच्छे अंकों से अपनी पढ़ाई पूरी भी कर ले, लेकिन पैसों के बारे में उसकी समझ और मानसिकता एक गरीब व्यक्ति जैसे ही रहेगी। पुअर डैड कोई साधारण किताब नहीं है, बल्कि यह एक ऐसी किताब है जिसको पढ़ने के बाद आप एक बार ज़रूर सोचेंगे कि मैंने इसको पहले क्यों नहीं पढ़ा। इस बुक को जितनी भी तारीफ़ की जाए उतना कम है। यह बुक रॉबर्ट कियोसाकी के व्यक्तिगत जीवन पर आधारित है। इस किताब में मनी मैनेजमेंट करना आपको बहुत ही अच्छे तरीके से सिखाया गया है। Rich Dad Poor Dad book की दुनिया में अब तक छियालीस मिलियन से भी ज़्यादा कॉपी बिक चुकी है। इस बुक की लोकप्रियता को देखते हुए इसको पचास से भी ज़्यादा अलग अलग भाषाओं में अनुवाद किया जा चुका है। क्योंकि मामला पैसों की समझ का है, इसलिए मुझे लगता है कि दुनिया के हर इंसान को, चाहे वो किसी भी प्रोफेशन में क्यों ना हो, ज़िंदगी में एक बार इस किताब को ज़रूर पढ़ना चाहिए। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आपके लिए किताब और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगी, क्योंकि हमें स्कूल या कॉलेज के दिनों में केवल कोर्स के बारे में पढ़ाया जाता है। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि ये किताब पैसों को लेकर आपका नज़रिया बदल देगा।
इस किताब में लेखक रॉबर्ट कियोसाकी अपने rich dad और पुअर डैड के बारे में बताते हैं। आप सोच रहे होंगे कि एक ही आदमी के दो पिता कैसे हो सकते हैं। दरअसल रॉबर्ट अपने खुद के पिता को पुअर डैड कहते थे और अपने मित्र माइक के पिता को rich dad कहते थे। रॉबर्ट के खुद के पिता जिन्हें वो गरीब पिता कहते थे, वो एक उच्च शिक्षित और बुद्धिमान व्यक्ति थे। वे एक पीएचडी होल्डर शिक्षक थे, जबकि उनके दूसरे पिता उन्हें रॉबर्ट अपना पिता कहते थे, आठवीं क्लास भी पास न कर पाए। रॉबर्ट के दोनों ही डैडी अपने अपने करियर में सफल थे। दोनों ही पिताओं ने ज़िंदगी भर कड़ी मेहनत की और काफ़ी पैसा कमाया, लेकिन एक हमेशा आर्थिक परेशानियों से जूझते रहे और वही दूसरे पिता आगे चलकर हवाई के सबसे अमीर लोगों में से एक बने। हम में से ज़्यादातर लोग पैसों के बारे में उन लोगों से सीखते हैं जो खुद ज़िंदगी भर पैसों की कमी के कारण जूझते रहते हैं। आपने देखा होगा कि कुछ लोग दूसरे लोगों को फाइनेंशियल एडवाइस ऐसे देते हैं जैसे सारी दुनिया का ज्ञान उन्हीं के पास हो। आप ज़रा सोचकर देखिए, अगर आप दो लोगों से सलाह मांगते हैं जिनमें से पहला एक लाख रुपए प्रति महीना और दूसरा दस लाख प्रति महीना कमाता है, तो इनमें से किसकी सलाह आपके लिए ज़्यादा कारगर साबित होगी? मेरे हिसाब से दस लाख प्रति माह कमाने वाला व्यक्ति की सलाह आपके लिए ज़्यादा कारगर साबित होगी। रॉबर्ट कहते हैं कि मैं खुशनसीब था कि मेरे दो डैडी एक गरीब और दूसरे अमीर थे, इसलिए मेरे पास दो विरोधी दृष्टिकोणों का विकल्प था, एक गरीब आदमी का और दूसरा अमीर आदमी का। मिसाल के तौर पर पुअर डैडी कहते थे पैसों का प्रेम ही सारी बुराई की जड़ है। वही rich डैडी कहते थे पैसों की कमी सारी बुराई की जड़ है। पुअर डैड कहते थे मैं इसे नहीं खरीद सकता, वहीं rich dad कहते थे मैं इसे खरीद सकता हूँ। यहाँ एक वाक्य कथन और दूसरा प्रश्न है। एक में बात खत्म हो जाती है और दूसरे में आपका दिमाग सोचने के लिए मजबूर हो जाता है कि कैसे खरीदा जा सकता है। अमीर डैडी कहते हैं मैं इसे नहीं खरीद सकता, यह कहना मानसिक आलस्य की निशानी है। पुअर डैडी सलाह देते थे कि मेहनत से पढ़ो ताकि तुम्हें किसी अच्छी कंपनी में नौकरी मिल सके। वहीं अमीर डैडी नसीहत देते थे मेहनत से पढ़ो ताकि तुम्हें खरीदने के लिए कोई अच्छी कंपनी मिल जाए। इस किताब में लेखक रॉबर्ट कियोसाकी अपने rich dad और पुअर डैड के बारे में बताते हैं। आप सोच रहे होंगे कि एक ही आदमी के दो पिता कैसे हो सकते हैं। दरअसल रॉबर्ट अपने खुद के पिता को पुअर डैड कहते थे और अपने मित्र माइक के पिता को rich dad कहते थे। रॉबर्ट के खुद के पिता जिन्हें वो गरीब पिता कहते थे, वो एक उच्च शिक्षित और बुद्धिमान व्यक्ति थे। वे एक पीएचडी होल्डर शिक्षक थे, जबकि उनके दूसरे पिता उन्हें रॉबर्ट अपना अमीर पिता कहते थे, आठवीं क्लास भी पास भी नहीं कर पाए। रॉबर्ट के दोनों ही डैडी अपने करियर में सफल थे। दोनों ही पिताओं ने ज़िंदगी भर कड़ी मेहनत की और काफ़ी पैसा कमाया, लेकिन एक हमेशा आर्थिक परेशानियों से जूझते रहे और वहीं दूसरे पिता आगे चलकर हवाई के सबसे अमीर लोगों में से एक बने। हम में से ज़्यादातर लोग पैसों के बारे में उन लोगों से सीखते हैं जो खुद ज़िंदगी भर पैसों की कमी के कारण जूझते रहते हैं। आपने देखा होगा कि कुछ लोग दूसरों को फाइनेंशियल एडवाइस ऐसे देते हैं जैसे सारी दुनिया का ज्ञान उन्हीं के पास हो। आप ज़रा सोच कर देखिए, अगर आप दो लोगों से सलाह मांगते हैं जिनमें से पहला एक लाख रुपए प्रति महीना और दूसरा दस लाख प्रति महीना कमाता है, तो इनमें से किसकी सलाह आपके लिए ज़्यादा कारगर साबित होगा? मेरे हिसाब से दस लाख प्रति महीना कमाने वाले व्यक्ति की सलाह आपके लिए ज़्यादा कारगर साबित होगा। रॉबर्ट कहते हैं कि मैं बहुत खुशनसीब था कि मेरे दो डैडी, एक गरीब और दूसरे अमीर थे, इसलिए मेरे पास दो विरोधी दृष्टिकोणों का विकल्प था, एक गरीब आदमी और दूसरा अमीर आदमी। मिसाल के तौर पर पुअर डैडी कहते थे पैसे का प्रेम ही सारी बुराई की जड़ है, वहीं rich dad कहते थे पैसे की कमी सारी बुराई की जड़ है। पुअर डैडी कहते थे मैं इसे नहीं खरीद सकता, वहीं rich dad कहते थे मैं इसे कैसे खरीद सकता हूँ। यहाँ एक वाक्य कथन और दूसरा प्रश्न है, एक बात में ख़त्म हो जाती है और दूसरे में आपका दिमाग सोचने के लिए मजबूर हो जाता है कि इसे मैं कैसे खरीद सकता हूँ। अमीर डैड कहते हैं मैं इसे नहीं खरीद सकता, यह कहना मानसिक आलस्य की निशानी है। पुअर डैडी सलाह देते हैं मेहनत से पढ़ो ताकि तुम्हें किसी अच्छी कंपनी में नौकरी मिल सके। वहीं अमीर डैडी कहते हैं मेहनत से पढ़ो ताकि तुम्हें खरीदने के लिए कोई अच्छी कंपनी मिल जाए। पुअर डैडी कहते थे मैं इसलिए अमीर नहीं हूँ क्योंकि मुझे बाल बच्चों को पालना पड़ता है। वहीं अमीर डैड कहते हैं मुझे इसलिए अमीर बनना है क्योंकि मुझे बाल बच्चों को पालना है। पुअर डैडी कहते थे जहाँ पैसों का मामला हो वहाँ सुरक्षित खेलो, जोखिम मत लो। वहीं अमीर डैडी कहते थे जोखिम को संभालना सीखो। आखिरकार रॉबर्ट टी कियोसाकी ने मात्र नौ वर्ष की उम्र में फैसला किया वे सिर्फ अमीर डैडी की सलाह मानेंगे और केवल उन्हीं की बात बताए गए रास्ते पर चलेंगे। रॉबर्ट ने अपनी पढ़ाई शुरू की और इसी पढ़ाई के दौरान उन्हें अमीर डैडी से कुछ सबक सीखे जिनकी बदौलत वो आगे चलकर अमीर बन गए। Chapter 1, अमीर लोग पैसों के लिए काम नहीं करते। सबसे पहले आप इस छोटी सी कहानी को समझ लीजिए। एक व्यक्ति जिसके पास एक गधा होता है, जब उस व्यक्ति को अपने गधे से मेहनत करानी होती थी तो एक गाजर उस गधे के आगे लटका देता है। उस गाजर को देखते ही गधा उसे खाने के लालच में मेहनत करने लगता है। उस गधे को उम्मीद होती है कि एक न एक दिन वो उस गाजर तक पहुँच ही जाएगा, लेकिन बेचारा गधा उस गाजर तक कभी नहीं पहुँच पाता क्योंकि यह गाजर तो सिर्फ एक छलावा है। लेकिन उस व्यक्ति के लिए गाजर गधे से मेहनत कराने की एक अच्छी तरकीब बन गई थी। ज़्यादातर लोग उसी गधे की तरह ही होते हैं जो इस उम्मीद में मेहनत पर मेहनत किए चले जाते हैं कि एक दिन वो अमीर बन जाएंगे, लेकिन पैसा उनके लिए केवल एक सपना बनकर ही रह जाता है, वो कभी भी अमीर नहीं बन पाते हैं। अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो सिर्फ पैसा कमाने के लिए काम ना करें, बल्कि पैसे को अपने लिए काम कराने के लिए दें, क्योंकि जैसे ही हम अमीर बनने की राह में अपना पहला कदम बढ़ाते हैं तो हमारा डर और लालच हम पर हावी होने लगता है कि कहीं हम गरीब के गरीब ही न रह जाएं। इस अध्याय में आथर ने उन लोगों की बात की है जो खेल को सुरक्षित खेलना चाहते हैं, यानी जो लोग रिस्क लेने से डरते हैं क्योंकि उनको जोखिम लेना तो कभी सिखाया ही नहीं गया।
ऐसे लोगों के दिमाग में कुछ चीज़ों को लेकर हमेशा डर बना रहता है, जैसे लोन की किस्त ना चुका पाने का डर, नौकरी छूटने का डर, पर्याप्त पैसा ना होने का डर और दोबारा नए सिरों से शुरुआत करने का डर। इन्हीं डर की वजह से ज़्यादातर लोग नौकरी करते हैं। यही डर और लालच हमें ऐसे चक्कर में उलझा देता है जो ख़त्म होने का नाम नहीं लेता। हम ज़्यादा मेहनत करते हैं ताकि हम ज़्यादा पैसा कमा सकें, लेकिन फिर हमारे खर्चे भी उसी हिसाब से बढ़ने लगते हैं। इसी को अमीर डैड रैट रेस, चूहा दौड़ कहते हैं, जो कि एक ट्रैप है। हमको लालच और डर के इस ट्रैप से बचना है, क्योंकि हम में से ज़्यादातर लोग जो अमीर बनना चाहते हैं इसी ट्रैप के शिकार हो जाते हैं। लेखक का कहना है कि हर इंसान की ज़िंदगी में अपॉर्चुनिटी मौके आती हैं, लेकिन जहां अमीर लोग उन अपॉर्चुनिटीज़ को पहचान कर उनको अपने लक्ष्य में तब्दील कर लेते हैं, वहीं गरीब लोग इन अपॉर्चुनिटीज़ को देखकर ही नहीं पाते हैं, क्योंकि गरीब लोग हमेशा पैसे और सिक्योरिटी के पीछे भागने में लगे रहते हैं। लेखक का कहना है कि हमारे पास चौबीस घंटे काम कर कर सकते हैं, लेकिन अगर हम पैसे के लिए काम कर रहे हैं तो उसका फ़ायदा केवल हमारे मालिक का होता है या उस कंपनी को जहां आप नौकरी कर रहे हैं। और अगर हम पैसों के लिए अपने काम पर लगाते हैं तो सारी पावर और कंट्रोल हमारे हाथों में होता है। इसलिए पैसों के लिए काम करने के बजाय पैसों को अपने काम करने के लिए मजबूर कर दीजिए। अगर आप वाकई में अमीर बनना चाहते हैं तो सबसे पहले यह समझना होगा कि आप खुद के लिए जवाबदेह हैं, ना कि दूसरों के लिए। आपका जो भी सवाल है खुद से पूछिए, उनका जवाब सिर्फ आपके पास ही है। अमीर बनने की राह में आपका पहला कदम होना चाहिए कि सबसे पहले अपने मन से डर निकाल दीजिए, क्योंकि ज़्यादा पैसा ना कमा पाने का डर और लालच ही आपके बिना सोचे समझे काम करने के लिए मजबूर करता है और आपको नाकामयाबी के रास्ते पर धकेलता है। इसलिए डर और लालच को खुद पर इतना हावी ना होने दें कि उसकी वजह से आप उल्टे सीधे फैसले लेते रहें। बेहतर होगा कि आप जो भी करें अच्छे से सोच समझ कर करें। आपका कोई भी निर्णय जल्दबाजी में न लें। आपको प्रतिदिन अपने आप से पूछना चाहिए कि क्या आप उतना कर पा रहे हैं जितना आपको अपनी पोटेंशियल के मुताबिक करना चाहिए। ऐसे लोगों की तरह सोचना बंद कर दीजिए जो सिर्फ और सिर्फ पैसों के लिए ही काम करते हैं। अमीर डैडी अपने सबसे सबक की शुरुआत कुछ इस तरह से कहते हैं कि वो रॉबर्ट और उसके मित्र माइक को अपने एक कंटिन्यूअस स्टोर में काम कराने लग जाते हैं। इस काम के लिए उन्हें पैसा नहीं मिलता, फिर भी वो दोनों काम करते हैं। वो दोनों पूरे दिल से इस काम को करते हैं। इसका फ़ायदा ये हुआ कि इस काम के दौरान उनके दिमाग में कई नए आइडिया आए हैं। अमीर अमीर डैडी ने उन दोनों को बताया कि पैसा कमाने के तरीकों पर हमेशा निगाह रहे। अगर आपने एक बार अवसर को पहचान लिया तो आप जीवन भर अच्छे अवसर को पहचानने लगोगे।
उन दोनों ने अमीर डैडी की इस बात को याद रखा। उन्होंने देखा कि स्टोर की clerk Mrs Martin comics book के सामने वाले पेज को दो हिस्सों में फाड़ देती हैं और आधा हिस्सा वो अपने पास रख लेती थी और बाकी का आधा हिस्सा फेंक देती थी। शाम के समय स्टोर में कॉमिक्स डिस्ट्रीब्यूटर आता था और कॉमिक्स बुक के ऊपर आधे हिस्से की स्टोर की क्लर्क मिसिज मार्टिन से क्रेडिट के लिए लेता और बदले में नई कॉमिक्स बुक्स दे दिया करता था। एक दिन उन दोनों ने उस डिस्ट्रीब्यूटर से पूछा कि आप पुरानी कॉमिक्स बुक्स हमें दे सकते हो? कॉमिक्स डिस्ट्रीब्यूटर इस शर्त पर वो कॉमिक्स बुक्स को बेचेंगे बेचेंगे नहीं, कॉमिक्स बुक्स देने के लिए तैयार हो जाता है। उन्हें सोचा क्यों ना हम पुरानी कॉमिक्स बुक को किराए पर पढ़ने के लिए दें और उन्हें ऐसा ही किया जाए। उन्होंने अपने दोस्तों और बाकी बच्चों के लिए कॉमिक्स बुक्स को किराए पर देना शुरू कर दिया था। इसके बदले वो घंटे का दस सेंट किराया वसूल करते थे। इन दो घंटों में ग्राहक कितनी भी किताब पढ़ सकते थे। उन दोनों ने माइक की बहन को इस काम में अपनी मदद के लिए एक डॉलर प्रत्येक सप्ताह की तनख्वाह पर रख दिया। इस तरह वो दोनों तीन महीने पर औसतन हर सप्ताह nine point five zero dollar कमा रहे थे। इन्होंने इससे सीखा कि पैसे को खुद के लिए काम पर कैसे लगाया जाता है। चैप्टर टू, लोगों को पैसे की शिक्षा देना क्यों ज़रूरी है? रॉबर्ट बताते हैं कि 1923 में एजवाटर बीच होटल शिकागो में एक मीटिंग हुई थी। इस मीटिंग में दुनिया भर के लीडर और बेहद अमीर बिजनेसमैन लोगों ने हिस्सा लिया था। इनमें से एक बहुत बड़ी स्टील कंपनी के मालिक चार्ल्स श्वाब और सैमुअल इंसुल उस वक्त के लार्जेस्ट यूटिलिटी प्रेसिडेंट के अलावा और अन्य बड़े बिजनेसमैन यहाँ मौजूद थे। इस मीटिंग के 25 साल बाद देखा गया इनमें से कई लोग गरीब में मरे, कुछ ने खुदकुशी कर ली और कुछ ने तो अपनी दिमागी संतुलन ही खो दिया। असल बात तो यह है कि लोग पैसा तो कमा लेते हैं, लेकिन वो ये सीखना भूल जाते हैं कि पैसे को कैसे रखा जाए। आप चाहे कितना भी पैसा क्यों ना कमा लें, लेकिन उसे बनाए रखना सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आपने ये होना सीख लिया तो आप किसी भी समस्या का सामना बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों, इस पोस्ट में जिस टॉपिक के बारे में आप पढ़ने वाले हैं उसे समझना बेहद ज़रूरी है। जब पैसों की बात आती है तो अक्सर हम दिमाग में कई तरह के सवाल उठते रहते हैं, जैसे पैसे की शुरुआत कैसे और कहाँ से की जाए, कौन सी किताबें पढ़ना अच्छा रहेगा, कामयाबी का रहस्य क्या है, हम किस तरह से लाखों रुपए कमा सकते हैं, वगैरह वगैरह। लेकिन अधिकतर लोग सिर्फ पैसे पर ही अपना ध्यान लगाए बैठे रहते हैं और अपनी सबसे बड़ी दौलत पर ध्यान नहीं देते, जिसका नाम है फाइनेंशियल एजुकेशन। अगर आप ये सोचेंगे कि पैसा ही आपकी समस्याओं को सुलझा सकता है तो आपके लिए आने वाला समय बहुत ही परेशानी भरा होगा। ध्यान रहे, बुद्धि से समस्याएँ सुलझती हैं और इसी से पैसा आता है। अगर आपके पास पैसों की समझ नहीं है तो पैसा चाहे आपके पास कितना भी आ जाए पर ज़्यादा देर तक नहीं टिकेगा। ज़्यादातर लोग ज़िंदगी भर ये नहीं समझ पाते हैं कि असल बात ये नहीं है कि आप कितना पैसा कमा लेते हैं, बल्कि ये है कि आप कितना पैसा रख पाते हैं। आपने लॉटरी जीतने वाले उन गरीब लोगों की कहानियाँ तो सुनी होगी जो अचानक अमीर बन जाते हैं पर कुछ ही समय बाद वो फिर से गरीब हो जाते हैं। ये लोग लाखों करोड़ों रुपए जीते हैं फिर भी वहीं आ जाते हैं जहाँ से उन्हें शुरू किया था।
इसके अलावा आपने ऐसे खिलाड़ियों और फिल्म स्टारों की कहानियाँ भी सुनी होंगी जो अपनी जवानी के दिनों में करोड़पति होंगे, लेकिन बुढ़ापे के दिनों में वो भीख मांगने तक मजबूर हो जाते हैं। इसका कारण ये है कि पैसों की समझ ना होना। ये महत्वपूर्ण नहीं है कि आपने कितना पैसा कमाया, बल्कि महत्वपूर्ण ये है कि आपने कितना पैसा बचाया और आपने कितनी पीढ़ियों तक उस पैसे को संभाल कर रखा। ये बात अच्छी तरह समझ लें कि अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपके पास पैसों की एक अच्छी समझ हुई होनी चाहिए। चलिए इस उदाहरण से समझते हैं। अगर हमें कोई घर बनाना है तो हमें छः फीट की नींव खोदनी होगी। वहीं अगर हमें बहुमंजिला इमारत बनानी है तो हमें सबसे पहले एक गहरा गड्ढा खोदना होगा और एक मजबूत नींव डालनी होगी। ज़्यादातर लोग अमीर बनने के चक्कर में छः फीट की नींव पर ही बहुमंजिला इमारत बनाना चाहते हैं। हमारी स्कूल सिस्टम उस ज़माने का है जब खेती किसानी की अर्थव्यवस्था का आधार था। आज भी ये बिना नींव के घरों में भरोसा करता है, इसलिए स्कूल कॉलेज से निकलने वाले बच्चों की कोई आर्थिक नींव नहीं होती। लायबिलिटीज़ और एसेट के बीच के फ़र्क को समझिए और सिर्फ एसेट ही खरीदें। अमीर बनने का सबसे आसान और सबसे महत्वपूर्ण नियम है कि आपको संपत्ति यानी कि एसेट और दायित्व यानी कि लायबिलिटीज़ का अंतर पता होना चाहिए और हमेशा संपत्ति ही खरीदना चाहिए। अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपको बस इतना ही जानने की ज़रूरत है। ये पहला नियम है कि यही इकलौता नियम है जो बहुत आसान लगता है, लेकिन ज़्यादातर लोगों को इस नियम की इम्पोर्टेंस पता ही नहीं होती है। ज़्यादातर लोग पैसों से संबंधित समस्याओं में सिर्फ इसलिए उलझ जाते हैं क्योंकि उन्हें ये नहीं पता है कि संपत्ति यानी कि एसेट और दायित्व यानी कि लायबिलिटीज़ में क्या फ़र्क होता है। अमीर लोग संपत्ति इकट्ठा करते हैं, वहीं गरीब लोग मिडिल क्लास के लोग दायित्व इकट्ठा करते हैं। और मज़े की बात यह है कि गरीब और मिडिल क्लास के लोगों को ये लगता है कि वो संपत्ति इकट्ठा कर रहे हैं। चलिए अब एसेट और लायबिलिटीज़ के अंतर को समझते हैं। एसेट वह चीज़ है जो आपकी जेब में पैसे डालती है, वहीं लायबिलिटीज़ हर वो चीज़ है जो आपकी जेब से पैसे निकालती है। बस आपको उतना ही जानने की आवश्यकता है। अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आप ज़िंदगी भर संपत्ति यानी एसेट खरीदते रहिए। अगर आप गरीब या मिडिल क्लास आदमी बनना चाहते हैं तो आप दायित्व यानी लायबिलिटीज़ खरीद सकते हैं। लायबिलिटीज़ और एसेट के बीच के बीच को फ़र्क को न जानने से ज़्यादातर लोग ज़िंदगी भर पैसों की तंगी से जूझते रहते हैं। अस्सी परसेंट परिवारों की पैसों की कहानी यही होती है कि वो पैसा कमाने के लिए कड़ी मेहनत करते रहते हैं, फिर भी वो अमीर नहीं बन पाते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि वो पैसा नहीं कमाते, इसका मत, कारण ये है कि वो ज़िंदगी भर संपत्ति की जगह दायित्व यानी कि लायबिलिटीज़ ही खरीदते हैं। पैसा कमाने के बाद उसका क्या किया जाए, पैसों को अपने पास कितने लंबे समय तक रोका जाए, पैसों से कड़ी मेहनत से कैसे कार्रवाई किया जाए। अगर आप इन सवालों के जवाब जानते हैं तो इसका मतलब है कि आपको पैसों की समझ है। ज़्यादातर लोग ये नहीं बता पाते कि उनकी पैसों की तंगी का कारण क्या है। ऐसा इसलिए भी होता है कि उनमें कैश फ्लो की समझ नहीं होती। जी हाँ, कैश फ्लो कोई आदमी बहुत पढ़ा लिखा हो सकता है, अपने कारोबार में सफल हो सकता है, लेकिन फिर भी हो सकता है कि उन्हें पैसों की बिल्कुल भी समझ ना हो।
लोग, ऐसे लोग अक्सर ज़रूरत से ज़्यादा कड़ी मेहनत करते हैं क्योंकि उन्हें कड़ी मेहनत करना तो सीखा है, लेकिन पैसे से अपने लिए कड़ी मेहनत करवाना नहीं सीखे। चलिए आपको संपत्ति और दायित्व का अंतर इस छोटी सी कहानी से समझते हैं। हाल ही में शादीशुदा पति पत्नी एक किराए के मकान में रहने लगते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि वो पैसा बचा रहे हैं क्योंकि दो लोगों के साथ साथ रहने का खर्च भी लगभग उतना ही होता है जितने कि अकेले आदमी का। अब उस समय यह है कि जिस मकान में वो रहते हैं वो बहुत छोटा है। वो दोनों अपने सपनों का घर खरीदने के लिए पैसा बचाने लगते हैं ताकि वो बच्चा पैदा कर सके और उनके पास दो तनख्वाह आती हुई होती है और अपने करियर पर ज़्यादा ध्यान देने लगते हैं। उनकी आमदनी बढ़ने लगती है। उनकी आमदनी बढ़ने के कारण वो फैसला लेते हैं कि अब वो किराए के मकान में नहीं रहेंगे, बल्कि वो अपने सपनों का घर खरीद लेंगे और वो दोनों एक नया खरीद घर नया खरीद लेते हैं। घर खरीदने के बाद उन पर एक नए टैक्स का बोझ आ जाता है जिसे प्रॉपर्टी टैक्स कहते हैं। फिर वो दोनों एक नई कार खरीदते हैं, नया फर्नीचर और नया सामान खरीदते हैं ताकि उनका घर आलीशान लगे। वो दोनों ये चीज़ें संपत्ति समझकर खरीद रहे हैं, लेकिन ये संपत्ति नहीं, दायित्व है, क्योंकि इन सब चीज़ों से उनका जेब में पैसा आ नहीं रहा बल्कि जा रहा है। अचानक वो अपने सपने से जागते हैं और देखते हैं कि उनके दायित्व का कॉलम बढ़ गया है और वो कर्ज में है और उन्हें कार लोन और क्रेडिट कार्ड लोन की किस्त भी चुकानी है। अब वो चूहा दौड़ में फंस चुके हैं। एक बच्चा पैदा हो जाता है ताकि तभी उनके पास किसी और बैंक का क्रेडिट कार्ड आ जाता है, वो उसका इस्तेमाल करते हैं, वो ख़त्म हो जाता है। तभी एक लोन कंपनी का आदमी आकर उन्हें बताता है कि समझदारी इसी में होगी कि वो अपनी ऊंची ब्याज दर के लिए इस कंज्यूमर लोन को उनके क्रेडिट कार्ड से चुका दे और उसे घर पर लगने वाले ब्याज से भी उन्हें टैक्स में छूट मिलेगी। दोस्तों, वो ऐसा ही करते हैं और ज़्यादा ब्याज दर वाले क्रेडिट कार्ड का भुगतान करते हैं। इसके साथ वो राहत भरी सांस लेते हैं। उन्हें क्रेडिट कार्ड का हिसाब साफ कर दिया है। अब उन्हें अपने कंज्यूमर लोन को होम में बदल लिया है। उनकी अपनी पैसिव इनकम देनी है क्योंकि उन्हें अपने होम लोन की किस्त तीस सालों में चुकानी है। इन समस्याओं से निपटने का यही स्मार्ट तरीका उन्हें लगता है। तीस सालों तक किस्त चुकाएंगे और पैसों की तंगी का सामना करेंगे। पैसों का डर हमेशा उन पर हावी रहेगा, कहीं नौकरी न छूट जाए वरना किस्त कैसे चुकाएंगे। हम इतना भी नहीं जानते कि समस्या पैसा कमाने की नहीं है बल्कि पैसे को सही तरह खर्च करने की है और यही पैसों की तंगी का कारण है। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आपने अपने आप को किसी गड्ढे में फंसा दिया है तो गड्ढा खोदना बंद कीजिए। गरीब और मिडिल क्लास के लोग अक्सर धन की ताकत से नियंत्रित होते हैं। वो सुबह सुबह उठकर कड़ी मेहनत करने यानी नौकरी करने चले जाते हैं और ख़ुद से ये तक नहीं पूछते कि क्या ऐसा करना समझदारी है। पैसे की समझ न होने के कारण ज़्यादातर लोग पैसों की डरावनी ताकत को ये इजाज़त दे देते हैं कि वो इन पर काबू कर लें। पैसों की ताकत उनके विरोध में इस्तेमाल होती है। क्या हम खुद से सवाल पूछ सकते हैं कि क्या इसमें समझदारी है? हम लोग अंदरूनी समझदार पर भरोसा करने के बजाय भीड़ के साथ साथ चलने लगते हैं। अक्सर नासमझी के कारण हम वही दोहराते हैं जो हमें सिखाया गया है। भीड़ के साथ चलने और पड़ोसियों के ऐशो आराम की नकल करने के कारण पैसों की बहुत सी समस्याएं पैदा होती हैं। अमीर बनने का सबसे महत्वपूर्ण नियम यह है कि एसेट और लायबिलिटीज़ के बीच के अंतर को पहचाना जाए और हमेशा पैसा देने वाले एसेट खरीदने की कोशिश की जाए। इसी के साथ अपनी लायबिलिटीज़ और खर्च को भी कम करने की कोशिश करते रहें। Chapter 3, अपने काम से काम रखो। इस अध्याय में आथर कहते हैं कि लोग अपने एसेट पर ध्यान देते हैं, जबकि गरीब या मिडिल क्लास लोग अपने अपनी इनकम स्टेटमेंट पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। टैक टैक्स यूनिवर्सिटी में मैकडोनाल्ड के संस्थापक रे क्रॉक ने एमबीए की एक क्लास में अपनी स्पीच दी। ये बात उन्नीस सौ सैंतालीस की है। उनकी यह स्पीच बहुत ही शानदार और लोगों को प्रेरित करने वाली थी। इस बीच के बाद क्लास के छात्रों ने उनके साथ कुछ समय बिताने की गुजारिश की तो मैकडोनाल्ड के संस्थापक रे क्रॉक उन छात्रों छात्रों के साथ बियर पीने के लिए सहमत हो गए। इसी बीच बातों बातों में रे क्रॉक ने छात्रों से पूछा, क्या आप लोग जानते हैं कि मैं किस व्यवसाय में हूँ? इस सवाल के बाद पहले तो छात्र हंसने लगे, फिर उनमें से किसी एक हिम्मत ने जुटाते हुए बोला कि जाहिर है कि आप हैमबर्गर बेचने के व्यवसाय में हैं। इस जवाब को सुनकर रे क्रॉक हंसने लगा। उन्होंने कहा, मैं जानता था कि आपका जवाब यही होगा, लेकिन लेकिन मैं हैमबर्गर व्यवसाय में नहीं बल्कि रियल इस्टेट व्यवसाय में हूँ। मैकडॉनाल्ड की सफलता की फ्रेंचाइजी की ज़मीन और उसकी लोकेशन की अहम भूमिका है। मैकडॉनाल्ड की फ्रेंचाइजी खरीदता है जबकि वो ज़मीन भी खरीदना पड़ता है। इसका सीधा सा मतलब है कि एक रियल इस्टेट बिजनेस भी है। आज मैकडोनाल्ड संसार में रियल इस्टेट का सबसे बड़ा स्वामी है, जो संसार के सबसे मूल्यवान चौराहे और सड़कों के नुक्कड़ों पर अपना कदम जमाए हुए है। यही सबक अमीर डैडी ने रॉबर्ट को सिखाया कि कैसे लोग खुद को छोड़कर बाकी सबके लिए काम करते हैं। अमीर डैडी इस रहस्य को जानते थे, इसलिए वो हमेशा कहते थे कि अपना पूरा ध्यान खुद के कामों पर केंद्रित करो, अपना पूरा जीवन दूसरों की खातिर काम करने में बर्बाद मत करो। हम में से ज़्यादातर लोग टैक्स चुकाकर सरकार के लिए काम करते हैं। हम उस कंपनी के लिए काम करते हैं जहां हम नौकरी करते हैं। ज़्यादातर लोगों की ज़िंदगी में पैसों की तंगी इसलिए आती है क्योंकि वो सारी ज़िंदगी दूसरों के लिए काम करते रहते हैं और अपने लिए कुछ नहीं बचा पाते हैं। आज की शिक्षा प्रणाली ऐसी है जो युवाओं को केवल अच्छी नौकरी दिलाने के लिए तैयार करती है। आप सब जानते हैं कि आप जो पढ़ेंगे वही आप बनेंगे, यानी अगर आप कुकिंग का अध्ययन करते हैं तो आप शेफ बन जाते हैं, अगर आप विधि का अध्ययन करते हैं तो आप वकील बन जाते हैं, अगर आप मैथमेटिक्स पढ़ते हैं तो आप इंजीनियर बन जाते हैं। अब समस्या ये है कि इससे भी छात्रों का कोई भला नहीं हो पाता, क्योंकि वो नौकरी और बिजनेस के बीच के अंतर को नहीं समझ पाते हैं और अपना पूरा जीवन दूसरे के काम की परवाह करने और अमीर बनने में लगा देते हैं।
पेशे और आपके खुद के काम में बड़ा फ़र्क होता है। रॉबर्ट कहते हैं कि जब मैं एक बैंक में काम करने वाले व्यक्ति से पूछता हूँ कि आपका खुद का काम क्या है, तो उसका जवाब होता है कि मैं एक बैंकर हूँ। फिर मैं उस व्यक्ति से पूछता हूँ कि क्या आप उस बैंक के मालिक हो, तो उसका जवाब होता है कि नहीं, मैं तो वहाँ नौकरी करता हूँ। दरअसल उस व्यक्ति ने अपने पेशे और खुद के काम को एक ही मान लिया था, लेकिन यहाँ उसका पेशा तो बैंकर का है, परंतु उसका खुद का काम कुछ भी नहीं है। आथर कहते हैं कि लोगों को अपने खुद के काम पर ध्यान देना चाहिए, अपनी नौकरी करते हुए असली संपत्ति खरीदते रहना चाहिए। हमें ऐसे दायित्व या निजी सामान खरीदने से बचना चाहिए जिनका मूल्य उन्हें घर लाने के बाद कम हो जाए, क्योंकि यदि आप कोई नई कार शोरूम से खरीद कर अपने घर लाते हैं तो उसकी कीमत उसी समय 25% कम हो जाती है। इसका मतलब यह है कि कार एक असल संपत्ति नहीं है। इसी तरह और अन्य चीज़ें जिसकी कीमत लगातार घटती रहती है। क्या आप जानते हैं बिजनेस करना क्या होता है? चलिए हम समझते हैं। एक बार एक कारोबार जहां आपके मौजूद रहने की ज़रूरत ना हो, जिसका प्रबंधन दूसरे लोग आपके लिए करें, उसे ही बिजनेस करना कहते हैं। अगर आपको भी वहां मौजूद रहकर काम करना पड़े तो वह बिजनेस नहीं बल्कि नौकरी है। रॉबर्ट कभी भी नौकरी छोड़ने की सलाह नहीं देते, बल्कि वो तो हमेशा एसेट वाले कॉलम को बड़ा और मजबूत करने पर जोर देते हैं। इसलिए अपने काम से काम कर रखना शुरू कर दीजिए और हमेशा ऐसे दायित्व का व्यक्तिगत चीज़ों को खरीदने से बचे जिनकी कीमत घर लाने के बाद कम हो जाती है। Chapter 4, टैक्स का इतिहास और कॉरपोरेशन की शक्ति। शुरुआत में टैक्स केवल अमीरों, अमीर लोगों पर ही लगाया जाता था। शुरुआत में टैक्स का मतलब था जो व्यक्ति ज़्यादा पैसा कमाएगा वो अपनी कमाई का कुछ हिस्सा जुर्माने के तौर पर सरकार को देगा। बाद में टैक्स उन लोगों से भी वसूला जाने लगा जिन्होंने इसकी पैरवी की थी, यानी गरीब और मध्यम वर्ग। सबको लगता है कि अमीर लोग ज़्यादा टैक्स देते हैं, पर वास्तव में ऐसा बिल्कुल नहीं है। आज के समय में मध्यम वर्गीय लोग ज़्यादा टैक्स देते हैं, वहीं अमीर लोग सबसे कम टैक्स देते हैं, क्योंकि अमीर लोग टैक्स और उसे जुड़े सभी कानूनों को अच्छी तरह समझते हैं। अमीर लोग या तो खुद सीख सीखते हैं या फिर ऐसे लोगों को जॉब पर रखते हैं जो इस फील्ड के अच्छे जानकार हो। कॉरपोरेशन सिर्फ एक कानूनी दस्तावेज है जिससे एक कहानी संस्था बनती है। यह दरअसल कोई चीज़ नहीं होती, यह कोई फैक्ट्री या लोगों का समूह नहीं होता, लेकिन कॉरपोरेशन की इनकम टैक्स दर व्यक्तिगत इनकम टैक्स दर से कम होती है। इसके अलावा कॉरपोरेशन को टैक्स चुकाने से पहले कुछ खर्च करने की छूट होती है। इसलिए अमीर लोग अपना पैसा कॉरपोरेशन में निवेश करते हैं और उसका फ़ायदा उठाकर अपना टैक्स कम कर लेते हैं। अब हम देखेंगे कि आदमी और मिडिल क्लास लोग टैक्स कैसे भरते हैं। अमीर लोग जिनकी बड़ी बड़ी कंपनियां होती है वो पहले मुनाफा कमाते हैं, फिर खर्च करते हैं और फिर जो पैसा बचता है केवल उस पर टैक्स देते हैं। मिडिल क्लास लोग पहले पैसा कमाते हैं, फिर टैक्स भरते हैं और जो बचता है उसे खर्च करते हैं। लेखक कहते हैं कि अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपको भी अपने देश की टैक्स प्रणाली को समझना होगा और टैक्स बचाने के लिए नए नए तरीके सोचने होंगे।
Chapter 5, अमीर लोग पैसे का आविष्कार करते हैं। ऑथर अलेक्जेंडर ग्राहम बेल की कहानी से शुरुआत करते हैं। अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार किया और बाद में उसे पेटेंट भी करा दिया। उनके इस नए आविष्कार की मांग बहुत ज़्यादा होने की वजह से वे बहुत परेशान थे, क्योंकि ग्राहम बेल को इतने बड़े बिजनेस को संभालने में काफ़ी दिक्कत आ रही थी। इसलिए ग्राहम बेल उस ज़माने की नामी कंपनी वेस्टर्न यूनियन के पास गए, उनसे पूछा कि क्या वे उनके पेटेंट तथा छोटी सी कंपनी को खरीदेंगे। इस पूरे सौदे के बदले ग्राहम बेल एक लाख डॉलर चाहते थे, लेकिन वेस्टर्न यूनियन के प्रेसिडेंट ने उनकी हँसी उड़ाते हुए प्रस्ताव को यह कहकर ठुकरा दिया कि आप बहुत ज़्यादा कीमत मांग रहे हो। बाकी इतिहास गवाह है, इसके बाद एक मल्टी बिलियन डॉलर कंपनी का जन्म हुआ। रॉबर्ट उन्नीस सौ चौरासी से प्रोफेशनल तौर पर सिखाने के पेशे में हैं। रॉबर्ट ने हज़ारों लोगों को पढ़ाने के बाद सभी लोगों में एक चीज़ कॉमन देखी है, वो है पोटेंशियल, क्षमता। हर इंसान में कुछ न कुछ पोटेंशियल होती है जो उन्हें महान बनाती है, लेकिन एक चीज़ हम सभी को किसी न किसी हद तक पीछे रोक कर रखती है और वह खुद पर डाउट यानी शंका रखना। आप में से ज़्यादातर लोग जा, जानते होंगे कि एक बार स्कूल कॉलेज से निकलने के बाद डिग्री या अच्छे ग्रेड ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं रह जाते। असल ज़िंदगी में ग्रेड काफ़ी नहीं होते, क्योंकि संसार में चतुर नहीं साहसी लोग आगे बढ़ते हैं। रॉबर्ट कहते हैं वित्तीय प्रतिभा के लिए तकनीकी ज्ञान और साहस दोनों की ज़रूरत होती है। ज़्यादातर लोग पैसों के मामले में कोई जोखिम नहीं लेना चाहते हैं, लेकिन अगर आपको अमीर बनना है तो आपको रिस्क लेना पड़ेगा। अगर आपको ही फैसला करना है कि आप क्या बनना चाहते हैं, अगर आप अपने फाइनेंशियल आईक्यू बढ़ाते हैं तो आप ज़िंदगी में बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आगे आने वाले समय आपके लिए और भी ज़्यादा डरावना होगा। रॉबर्ट कहते हैं कि आज के समय में मैं मैंने बहुत से लोगों को संघर्ष व कड़ी मेहनत करते हुए देखा, क्योंकि वो आज भी पुराने विचारों से जकड़े हुए हैं। वो अपनी नौकरी छूटने, अपना मकान गंवाने के लिए तकनीक, अर्थव्यवस्था या अपने बॉस को दोष देते रहते हैं। उन्हें ये पता ही नहीं होता कि इन समस्याओं का कारण वो खुद ही हैं। रॉबर्ट ने एक गेम बनाया जिसे वो कैश फ्लो कहते हैं। एक गेम लोगों को सिखाता है कि पैसे कैसे काम करता है, निवेश कैसे करना चाहिए, अमीर बनने का सही रास्ता क्या है। रॉबर्ट ने सारी बातें इसी गेम के माध्यम से समझने की कोशिश की है। एक दिन एक महिला रॉबर्ट के पास आई। इस महिला ने सीखने का एक मूल्यवान अवसर खो दिया। शुरुआती दौर में गेम खेलने के दौरान उसे एक ऑर्डर कार्ड मिला, जिसका मतलब ये था कि उसका एक नाव जीती है। वो महिला बहुत खुश हुई, लेकिन जब उसे पता चला कि इस नाव को लेने के लिए एक बहुत रकम टैक्स के रूप में भरनी होगी तो वो बहुत उदास हो गई। उस बोट महिला के लिए एसेट नहीं बल्कि लायबिलिटीज़ बन गई थी। उस महिला को लगने लगा कि ऐसे तो ये बोट उसकी जान ही ले लेगी। उसे खेल समझ नहीं आया, उसने रिफंड की मांग की, वह पैसे वापस पाकर चली गई। लेकिन बाद में उसने फ़ोन करके बताया कि अब उस एक गेम समझने में आने लगा है और उस गेम को अपने जीवन को जोड़कर देख पा रही थी। ज़्यादातर लोग ऐसे ही करते हैं, जो बात हमारी समझ से परे होते हैं अक्सर हम उस बात पर गुस्सा करने लगते हैं।
और इसलिए आपके लिए बेहतर होगा कि आप चीज़ों को समझना चाहिए। कैश फ्लो खेलने के कई लोग ऐसे भी होते हैं जो इस खेल में काफ़ी सारा अच्छा पैसा कमाते हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं होता कि उस पैसे का क्या करूँ। असल ज़िंदगी में भी ऐसा होता है। कुछ लोगों के पास पैसा तो बहुत होता है, लेकिन वे वित्तीय दृष्टि से कमज़ोर होते हैं। उनकी पुरानी सोच उन्हें आगे बढ़ने नहीं देती। वो सिर्फ सही मौके की तलाश में बैठे बैठे अपनी ज़िंदगी गंवा देते हैं। रॉबर्ट कहते हैं कि कुछ लोगों को तो सही मौका मिल भी जाता है, लेकिन फिर भी वो फ़ायदा नहीं उठा पाते, क्योंकि वो कहेंगे कि उनके पास तो पैसा ही नहीं है। अब कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जिनके पास पैसा भी होता है, मौका भी होता है, लेकिन ये समझ नहीं पाते कि ये एक अपॉर्चुनिटी है। Chapter 6, सीखने के लिए काम करें, पैसों के लिए नहीं। रॉबर्ट कियोसाकी बताते हैं कि एक बार सिंगापुर में एक महिला पत्रकार उनका इंटरव्यू ले रही थी। महिला पत्रकार उनसे बोली कि मैं भी आपकी तरह बेस्ट सेलिंग लेखक बनना चाहती थी। रॉबर्ट भी उस महिला पत्रकार के लेख पढ़ चुके थे जो काफ़ी दमदार और स्पष्ट थे। उसके लेखों में पाठकों को अपना बनाने की क्षमता थी। महिला रिपोर्टर कहती कि मेरे नॉवेल्स लोगों द्वारा काफ़ी पसंद किए जाते हैं, लेकिन फिर भी कुछ नहीं होता है। इसलिए उनसे रॉबर्ट से सलाह मांगी कि उसे ऐसे क्या करना चाहिए। रॉबर्ट ने उनसे पूछा, तो ऐसी क्या चीज़ है जो आपको अपने सपने सच करने से रोक रही है? इस सवाल के जवाब में उस महिला रिपोर्टर ने जवाब दिया कि मेरी मेहनत रंग नहीं ला रही है। इस पर रॉबर्ट ने उस महिला रिपोर्टर को सेल्स ट्रेनिंग का कोर्स करने की सलाह दी। इस बात पर वो महिला नाराज़ होकर कहने लगी, मैं एक पेशेवर लेखिका हूँ, मेरे पास इंग्लिश लिटरेचर में मास्टर डिग्री है, भला मुझे बिक्री सीखने की क्या ज़रूरत है। रॉबर्ट कहते हैं कि ये दुनिया स्मार्ट, शिक्षित और प्रभावशाली लोगों से पहले भरी पड़ी है, पर हम ऐसे लोगों से रोज़ मिलते हैं, ऐसे लोग हमारे आसपास ही होते हैं। लेकिन पॉइंट की बात यह कि पैसा कमाने के लिए आपका केवल टैलेंट ही काफ़ी नहीं है, क्योंकि उस टैलेंट को कैसे भुनाया जाए जब तक आप ये नहीं जानेंगे तब तक आपका टैलेंट बेकार है। बेचने और मार्केटिंग की योग्यताएँ सीखना ज़्यादातर लोगों के लिए मुश्किल होता है, ख़ास तौर पर अस्वीकृति के डर के कारण, लेकिन इसे सीखना बहुत ज़रूरी है। अमीर और गरीब डैडी के बीच एक सबसे बड़ा अंतर ये था कि गरीब डैडी हमेशा नौकरी की चिंता करते थे, क्योंकि एक सेफ नौकरी उनके लिए सब कुछ थी, जबकि अमीर डैडी सिर्फ और सिर्फ सीखने पर जोर देते थे, क्योंकि अमीर बनने के लिए आपका सीखना बहुत ज़रूरी है। Chapter 7, बाधाओं को पार करना। रॉबर्ट कहते हैं कि पैसे की समझ होने के बाद भी आर्थिक आज़ादी हासिल करने की राह में कई बाधाएं आपके सामने आ सकती हैं। ऐसे पांच मुख्य कारण हैं जिनकी वजह से पैसों की समझ रखने वाले लोग भी अपने संपत्ति वाले कॉलम को ज़्यादा नहीं बढ़ा पाते हैं। इसलिए इन बाधाओं को पार करना बहुत ज़रूरी है। फर्स्ट डर, सेकंड निराशावाद, थर्ड आलस, फोर्थ बुरी आदतें, फिफ्थ अहंकार। चलिए एक एक करके इन पांचों बाधाओं को समझते हैं। फर्स्ट, डर को पार करना। रॉबर्ट कहते हैं कि मुझे आज तक इस दुनिया में ऐसा कोई इंसान नहीं मिला जिसे पैसे का नुकसान अच्छा लगता हो, और ना ही मुझे कोई ऐसा अमीर इंसान मिला जिसने पैसे का नुकसान न उठाया हो। लेकिन वो कहते हैं कि मैं ऐसे बहुत से गरीब लोगों से मिला हूँ जिन्होंने एक रुपया भी निवेश में नहीं खोया है, मतलब एक रुपया भी निवेश नहीं किया है। पैसा गंवाने का डर हर इंसान को होता है, लेकिन असली समस्या डर का नहीं है। समस्या तो ये है कि आप इस डर को मुकाबला कैसे करते हैं और पैसा गंवाने के बाद की स्थिति से कैसे निपटते हैं। आप असफलता को कैसे लेते हैं। असफलता विजेताओं को प्रेरित करती है और असफलता पराजितों के हौसले पस्त पस्त कर देती है। किसी अमीर आदमी और गरीब आदमी के बीच में यही मूलभूत अंतर होता है कि वे उस डर को कैसे मुकाबला करते हैं। ज़्यादातर लोग इस अमीर अमीर इसलिए नहीं बन पाते क्योंकि अमीर बनने की खुशी से ज़्यादा पैसा गंवा देने का डर होता है। अगर आपकी उम्र 25 से ज़्यादा है और रिस्क लेने से आपको डर लगता है तो अपने आप को बदलने की ज़रूरत है। आप बेशक सुरक्षात्मक तरीके से ही खेलें, लेकिन आपको जल्द ही शुरुआत कर देनी चाहिए। सेकंड, निराशावाद को पार करना। आसमान गिर रहा है, हम में से ज़्यादातर लोग उस छोटे मुर्गे की कहानी जानते हैं जो विनाश की चेतावनी देता हुआ दौड़ रहा था। हम सभी के मन में शंकाएँ होती हैं, हमारी शंकाएँ हमें निष्क्रिय बना देती हैं। हम क्या होगा अगर वाला खेल खेलने लगते हैं। क्या होगा अगर इस निवेश में मेरे पैसे डूब गए, क्या होगा अगर सब चीज़ें मेरी योजना के हिसाब से न आए। ये शंकाएँ हमें इतना डरा देती हैं कि कभी-कभी हम काम शुरू करने से ही पहले सामने से गुजर रहा होता है। हमें इन सब शंकाओं का नज़रअंदाज करके आगे बढ़ना है। थर्ड, आलस पर जीत हासिल करना। व्यस्त लोग अक्सर सबसे ज़्यादा आलसी होते हैं। इसका सीधा सा मतलब आप इस छोटी सी कहानी से समझ सकते हैं। एक व्यवसाय होता है जो पैसा कमाने के लिए कड़ी मेहनत करता है। वो ऑफिस देर में तक काम करता है और वीकेंड पर भी ऑफिस का काम घर ले आता है और एक रात जब वो घर लौटता है तो उसे घर खाली मिलता है क्योंकि उसकी पत्नी बच्चों के साथ लेकर घर छोड़कर चली जाती है। वह जानता था कि उसके उसके और उसकी पत्नी के संबंध कमज़ोर है, लेकिन संबंध को मजबूत बनाने की मेहनत करने के बजाय वह ऑफिस में ही व्यस्त बना रहा। परिवार के चले जाने पर वह निराश हो जाता है और अपने काम में भी लापरवाही करने लगता है, जिसके कारण उसकी नौकरी भी चली जाती है। ज़्यादा व्यस्त लोग किसी एक चीज़ में अपना सारा समय देकर बाकी चीज़ें गंवा देते हैं। आप अपने आलस पर कैसे जीत हासिल कर सकते हैं? इसका जवाब है थोड़े से लालच से। हमेशा अपने आप से सवाल करें, मेरी ज़िंदगी कैसी होगी अगर मुझे कभी काम ना करना पड़े। इस थोड़े लालच से आप कुछ बेहतर करने की कोशिश कर सकते हैं। याद रखें, हर चीज़ की अति बुरी होती है, इसलिए ज़्यादा लालच भी ना करें। फोर्थ, बुरी आदतों से बचना। हमारी आदतें हमारी शिक्षा से ज़्यादा महत्वपूर्ण होती हैं। अगर आप किन्हीं दो व्यक्तियों से तुलना करेंगे तो आप उनकी आदतों में काफ़ी अंतर देखेंगे। रॉबर्ट कहते हैं कि अगर मैं खुद को सबसे पहले पैसा देता हूँ तो मैं वित्तीय, मानसिक और आर्थिक दृष्टि से ज़्यादा मजबूत बनता हूँ। यानी आपको हर महीने पैसा आने के बाद सबसे पहले अपना सेविंग और इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा अलग निकालने हैं, इसके बाद ही अपने बिल्स चुकाने हैं। अगर आपको अमीर बनना है तो आपको ये आदत डालनी होगी, चाहे आपके पास कम ही क्यों ना हो। खुद को पहले पे करने की आदत से आपको दो फायदे होंगे। पहला, समय के साथ साथ आपका संपत्ति वाला कॉलम बढ़ता रहेगा। दूसरा, आप कमाई के अन्य मौक़ों का भी लाभ उठा सकते हैं।
फिफ्थ, अहंकार को पार करना। अमीर डैडी अक्सर कहते थे कि मैं जो जानता हूँ उसी की बदौलत मैं पैसे बनाता हूँ और जो मैं नहीं जानता उसी की वजह से मैं पैसे गंवाता हूँ। ज़्यादातर लोग अपनी अज्ञानता को छिपाने की कोशिश में अहंकार का इस्तेमाल करते हैं। ज़रूरी नहीं कि आपको हर चीज़ के बारे में जानकारी हो, लेकिन अहंकार करने से अच्छा होगा कि आप उस चीज़ के बारे में अच्छे से जानकारी कर लें।